हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज मैं सुबह सुबह आलू साफ़ करके छील करके बैठी हूँ क्योंकि होली आ रही है और होली में चिप्स का बहुत महत्व होता है जो हर घर में बनाए जाते हैं। तो अपने ही हाथों से बनाए हुए जिसमें हम अपने हाथों का स्पर्श देते हैं उसका स्वाद अलग ही आता है। वैसे तो मार्केट में हर जगह रेडीमेड चिप्स मिल ही जाते हैं, बहुत सारे लोग बनाना भी नहीं जानते हैं। तो आज मैंने क्योंकि थोड़े से चिप्स बनाने थे तो उसे लेकर ही मैं कुछ टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। और शगुन के तौर पर भी देखा जाए तो थोड़ा बहुत होली का हाथ से काम करना ही चाहिए। वैसे तो रेडीमेड का ज़माना आ चुका है, पर रेडीमेड में वो बात नहीं आती किसी भी चीज़ में जो आप अपने हाथों से बनाई हुई चीज़ों में महसूस करते हैं या जो आपको एक अंदर दिल में एक खुशी फ़ील होती है अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाते हुए, देते हुए या ख़ुद के लिए ना भी कोई खाने वाला हो तो थोड़ा सा शगुन के तौर पर इन चीज़ों को ज़रूर बनाना चाहिए। तो यहाँ पर बस चिप्स के लिए मैंने एक किलो आलू लेकर उनको छील लिया था और पानी से अच्छी तरीके से धोकर रख लिया था। और यहाँ आप खुद ही देख सकते हैं कि आलू को मैंने डालकर जो छील कर डाले थे पानी में ही डाले थे साफ़ करने के बाद। और दूसरी चीज़, जो चिप्स कट के निकल रहे हैं उसे भी पानी में ही डिप करके रखना होता है ताकि इसका जो स्टार्च होता है पानी में डूबे डूबे जितना निकल सकता है वो निकल जाए। और इसमें जो ये आपको चिप्स बनाने वाली मेरी जो हाथ की हैंड मशीन दिख रही है, ये स्टील की है और ये काफ़ी पुरानी है। वैसे मेरे पास तीन है पर सबसे पतले इसी में निकल पाते हैं। तो आप अपने ज़रूरत के मुताबिक पतला या मोटा चिप्स बनाने वाली मशीन की सेटिंग करके रख सकते हैं। जैसे आपको मोटा चिप्स पसंद है तो आप मोटा निकालिए, पतला पसंद है तो पतला निकालिए। लेकिन इस मशीन में भी बहुत सावधानी से इसको निकालना होता है क्योंकि कई बार अगर आप थोड़ा सा लापरवाही कर जाएं, ध्यान नहीं देंगे, बात करने लगे तो इसमें बहुत जल्दी हाथ कटने की गुंजाइश रहती है। तो सबसे बड़ी चीज़ यही होती है, आलू को चिप्स पतले पतले काटते वक्त अपनी उंगली का, हाथ का ज़रूर ध्यान रखें जिससे कि इसमें कोई कट ना लगने पाए। अगर एक दिन कट लग गया तो फिर आगे अगर आप अगले दिन भी चिप्स बनाने जा रहे हैं या उसके आगे आपने और सोचा है कि मैं थोड़ा ज़्यादा चिप्स बनाऊं तो वो काम आपका रुक जाता है क्योंकि उसमें बाधा आ चुकी होती है। तो ठीक है, ये पहली चीज़ मैंने आपको बता दी है। आलू इसमें पानी में डालते जाइए और मशीन का इस्तेमाल करते वक्त आपको अपने हाथों का ध्यान रखना है। वैसे तो मशीनें मार्केट में बहुत तरह की आ चुकी हैं जिसमें हाथ के बजाय आप उसमें एक कैप आती है या कवर आता है, आलू के ऊपर पकड़कर उसको बिना हाथ को नुकसान पहुंचाए अच्छी तरीके से आप चिप्स निकाल सकें। तो इस तरह की भी मशीनें आती हैं। ये मशीन है, ये देखिए, तो ये भी मेरी काफ़ी पुरानी मशीन है, पर मुझे पसंद है ये स्टील वाली। और एक है एल्यूमिनियम में, उससे थोड़ा सा मोटा और दूसरी डिज़ाइन लाइनिंग वाला आता है। तो आज मैंने सिर्फ प्लेन चिप्स निकाले हैं, तो उनका आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर दिया, क्योंकि दूसरी बार मैं कब बनाऊंगी, दो दिन बाद या चार दिन के बाद, मुझे अभी खुद नहीं पता है। होली तक मैं दो से तीन बार ही बनाती हूँ हर बार। तो अब मैंने यहाँ पर चिप्स बनाने के लिए गैस के ऊपर पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है एक भगोने में। मैंने आधा भगोना पानी लिया है, करीब ये डेढ़ लीटर पानी होगा। और इसमें डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच नमक। तो ये नमक इसलिए डाल रही हूँ कि जो बचा हुआ आलू में स्टार्च है वो भी इस नमक से उबालते हुए पानी में निकल जाता है। तो बस नमक डाल चुकी हूँ और इस पानी को कवर करके रख देती हूँ ताकि जल्दी से इसमें उबाल आ जाए। और जैसे ही हमारा ये पानी ज़ोरों से खौलने लगता है, उबाल आने लगता है, तो उस बीच में ही हमें इन चिप्स को इसमें डालना होता है। तो देखिए साथ में मैंने एक ले लिया है इस तरह का करछुल, कोई भी ले सकते हैं आप। छेद वाला अगर आप यूज़ करते हैं तो छेद जिसमें होती है, जिसे हम पूड़ी निकालते हैं, उसे ले सकते हैं, या फिर प्लेन वाला ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर उबाल आ चुका है और ये थोड़ा सा नमक जो बीच में दिख रहा है इसे मैं हिलाकर इस तरह से इसमें मिला देती हूँ पानी में। अगर आप चाहें बिल्कुल सफ़ेद चिप्स निकालना चाहते हैं तो आप इस दौरान ही इसमें आधा चम्मच खाने वाला सोडा डाल सकते हैं। अगर सोडा डाल देंगे तो आपके चिप्स बहुत अच्छे सफ़ेद सफ़ेद निकलते हैं, लेकिन मैं सोडे का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ नमक का कर रही हूँ। और अभी ये मुझे डेली यूज़ वाले बनाने हैं, इसके बाद में जो फलाहारी वाले होते हैं सादा बिना नमक वाले, उनको भी इसके बाद बना लूँगी। तो दोनों चिप्स को बनाकर अलग-अलग ही रखना होता है। अगर आप व्रत रखते हैं तो बिना नमक वाले तल कर खा सकते हैं व्रत में, और इस तरह के आप डेली यूज़ में खा सकते हैं, या कोई घर में आता है तो उस दौरान आप इनको फ्राई करके चाय के साथ दे सकते हैं। तो यहाँ पर तेज़ उबाल आने के बाद मैंने इन आलूओं को इसमें डाल दिया है और थोड़ा-थोड़ा ही आलूओं को आप इसमें डालें और पानी हर बार बदलना नहीं होता है। यहाँ पर भी थोड़ा सा जलने का खतरा रहता है, तो आप इस जगह पर तीसरी चीज़ यही है कि आपको ध्यान रखना है कि कोई भी छिटकी पानी की आपके हाथ के ऊपर ना आने पाए और आप आसानी से इन आलूओं को उबाल लें। तो ये देखिए इसमें झाग बन गया है, आलू हमारे उबल चुके हैं। इनको बहुत देर नहीं उबालना होता है वरना ये टूटने लगेंगे। उबाल आ जाने के बाद इनको फटाफट से एक छलनी के ऊपर, छेद वाली छलनी के ऊपर मैं निकालती जा रही हूँ ताकि ये गर्म पानी नीचे निकाल दे एक बर्तन में, जो मैंने गहरा बर्तन छलनी के नीचे लगा कर रखा हुआ है। तो एक एक करके आप ढूंढ ढूंढ कर पानी के नीचे थोड़ा सा देखने में दिक्कत आती है उबलते हुए पानी में, तो गैस को धीमा कर लीजिए और इस तरीके से सारे चिप्स एक एक करके निकालते हुए साइड में रखते जाइए।
और जब आप चिप्स बनाते हैं उससे पहले आप जिन, जिस कपड़े पर, जिस पलंग चारपाई पर इसको फैलाकर सुखाने वाले हैं, उसको पहले ही तैयार कर लीजिए। जैसे कि मैंने बाहर एक पलंग बिछा दिया है, उसके ऊपर एक सिंथेटिक चादर बिछा दी है और इन चिप्स को उसी के ऊपर फैलाना है। दूसरी चीज़ कि जिस दिन तेज़ धूप हो आप उस दिन चिप्स बनाइए, क्योंकि तेज़ धूप में एक दिन में चिप्स सूख जाते हैं। अगर बहुत तेज़ धूप नहीं है तो आपको फिर अगले दिन भी इनको धूप दिखाना पड़ता है। तो यहाँ पर मेरे चिप्स लगभग ये पूरे बनकर तैयार हो गए हैं। तो ये तीन चार ऐसे मोटे मोटे टिप्स हैं चिप्स बनाते हुए, जिनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो घर में, घर के हाथ का एक जो स्वाद आता है अपना, वो शामिल करके त्योहार में थोड़ा सा एक अच्छा फीलिंग ला ला सकते हैं आप घर में थोड़ा सा ये शगुन के तौर पर बनाकर। तो इस तरीके से आप चिप्स बनाइए, छील कर पहले आलू को रख लीजिए, एक पलंग तैयार कर लीजिए और काटते वक्त विशेष ध्यान रखिए कि आपका हाथ कटने ना पाए, वरना आपका चिप्स का जो अभियान होली का होता है वो बीच में ही रुक जाता है। और अगर आपके पास बहुत ही सेफ़ तरीके से चिप्स काटने वाली मशीन है फिर तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन ये पुराने जो कटर होते हैं हमारे घरों में, इनसे थोड़ा सा खतरा रहता है हाथ वगैरह कट छिल जाने का। तो यहाँ पर देखिए मैंने पूरे चिप्स निकाल लिए हैं। अब इसी उबलते हुए पानी में इसको फेंकना नहीं है, थोड़े से चिप्स लेकर मैं फिर से डाल दूँगी और इसमें उबाल आ जाएगा। जब तक इसमें उबाल आएगा तो मैं अपने ये वाले चिप्स बाहर पलंग पर फैला देती हूँ ताकि ये काफ़ी गर्म है, थोड़े ठंडे हो जाएँगे और जब ठंडे हो जाएँगे तो इनको फैलाना आसान हो जाएगा और दूर दूर फैलाना है ताकि इनमें हवा अच्छी तरीके से लग जाए, धूप भी अच्छी तरीके से लग जाए और हमें शाम होने तक ये करीब छः से सात घंटे में अच्छी तरीके से कड़क चिप्स बनकर मिल जाएँ। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, आपको इस तरीके से दूर दूर चिप्स को रख देना है ताकि ये एक दूसरे से चिपके नहीं, क्योंकि उबल चुके हैं तो इनका स्टार्च अगर आप इसी तरीके से काफ़ी देर तक पड़े रहने देंगे तो ये आपस में ही एक ढेर के रूप में चिपक कर सूख जाएँगे, फिर आपको मुश्किल होगी और अंदर कच्चे भी रह जाएँगे, पूरी तरीके से सूख नहीं सकेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से आपको चिप्स को फैला देना है। और ये देखिए यहाँ पर इसके बाद सूख जाने के बाद मैंने आपको दिखाया है कि मैंने इन सूखे हुए चिप्स को इकट्ठा कर लिया है। और तो देखिए कितने मस्त और एकदम सूखे हुए चिप्स बने हैं। आप भी इस तरीके से चिप्स घर में ही बना सकते हैं। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, मेरे टिप्स आपको कैसे लगे, कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर अपने प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे कमेंट्स देना भी ना मिलिए। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day, bye bye. फिर मिलते हैं किसी अच्छे से वीडियो में।